python module के और एक नए एपिसोड में। और जैसे कि हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया modul के बारे में बताने वाला हूँ, बहुत ही इजी होने वाला है और बहुत ही कमाल का काम करने वाला है। अगर आपने मेरे पिछले python मॉड्यूल्स के वीडियो नहीं देखे तो प्लीज़ जाके देखिए, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है यार। बहुत ही मतलब बहुत कम स्लाइड में हम इतने कमाल के काम कर सकते हैं इन मॉड्यूल्स की मदद से। तो उसी तरीके से आज का modul भी कुछ ऐसा ही है। आज हम prettytable नाम के modul का यूज़ करने वाले हैं, जिसकी मदद से हम table प्रिंट कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे table प्रिंट कर सकते हैं मतलब क्या, तो चलिए इस प्रोग्राम को पहले क्रिएट कर लेते हैं, उसके बाद ये आपको ही खुद ही समझ में आ जाएगा, क्योंकि इतना ईजी है कि आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। तो इसके लिए जैसे कि मैंने आपको बोला है, prettytable नाम के modul का यूज़ करने वाला हूँ मैं। ओके, तो ये भी हमें इनबिल्ड नहीं मिलता python इंटरप्रेटर के साथ, इसे भी हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। चलिए मैं आपको बता देता हूँ कैसे इंस्टॉल करना है। पिप इंस्टॉल, देखिए मैंने क्या लिखा है, पिप इंस्टॉल prettytable. देखिए क्या इस स्पेलिंग्स का ध्यान रखिएगा, यही ज़्यादातर एरर्स देता है। आ, फिर हमें समझ में नहीं आता कि इंस्टॉल क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि हमने कभी कोई पी कैपिटल लिख देते, सोचते कि पी कैपिटल लिख दिए, तो स्पेलिंग का ध्यान रखिएगा, जैसा है वैसा ही होना चाहिए। एंटर करता हूँ, मैंने अभी इसे इंस्टॉल कर लिया था, तो ये तो रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाई ही बताएगा हमेशा की तरह। <laughs> तो चलिए देखते आगे। तो अब ये जो prettytable होता है ना, इसके अंदर एक क्लास होती है prettytable नाम की। ओके, इस prettytable module के अंदर एक prettytable नाम की क्लास होती है। और आपको मैंने बताया था कि जो क्लासेस होती है ना, उनका पहला लेटर जो होता है ना कैपिटल में होता है। तो चलिए पहले इंपोर्ट कर लेते हैं। सो नहीं, from sorry from pretty table import, देखिए यहाँ पर ये जो पी है ना ये कैपिटल होगा और ये जो टी है ये कैपिटल होगा। अब आप uh, ये रहा हमारा हो गया इंपोर्ट। ठीक है, हमने क्या करा है, हमने इस prettytable नाम के modul में से इस क्लास को इंपोर्ट करा है। अगर आपको चेक करना है इस modul के अंदर क्या है और क्या क्या चीज़ें, तो देखिए वी एस कोड में एक बहुत ही बढ़िया फीचर प्रोवाइड करता है हमें, मतलब वी एस कोड, कि आप कर्ल दबाइए, जो कंट्रोल होता है ना कर्ल वो, एंड जिसके अंदर जाना है, जिस फाइल के अंदर, जैसे कि modul है तो इसके अंदर जाना है, तो इसके पास अपने कर्सर को लेके जाइए। देखिए ये हमें क्लिक करने का ऑप्शन दे रहा है, तो आप इस पर क्लिक कीजिए। देखिए ये डायरेक्ट इस फाइल में लेके चला गया। देखिए pretty table dot P Y जो हमने modul अभी इंस्टॉल करा वही है ये। ओके, उसके बाद अगर आपको वो prettytable नाम की क्लास सर्च करनी इतने बड़े modul में, देखिए modul बहुत बड़ा है, आप कहाँ सर्च करेंगे, तो आपको क्या करना है, कंट्रोल जो कर्ल है हमारा उसको प्रेस कीजिए, फिर उसको प्रेस करने के बाद एफ प्रेस कीजिए। देख देखिए करा तो देखिए ऊपर एक सर्च का ऑप्शन हमें मिला है। यहाँ पर क्या कीजिए, prettytable. Okay देखिए मैंने कुछ गल, गलत करा है ना, प्रिटी में ई आएगा, आई नहीं आएगा यहाँ पर। देखिए ओके सो देखिए ये रहा, उसने डायरेक्ट हमें यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिया। लाइक ये देखिए prettytable नाम की क्लास है, तो हम इसी क्लास का यूज़ करने वाले हैं हमारे table क्रिएट करने में। आप इसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे आप जैसे कि आप साइड में देख ही सकते हैं कितनी सारी चीज़ें इसके अंदर, तो आप आके इसे एक्सप्लोर कर सकते हैं। मैंने आपको बता भी दिया कि कैसे आपको इस फाइल को ओपन करना है। आ, बहुत ईजीली हो जाता है। आ, ये जो हमारा जो ये वी एस कोड है ये इस फीचर को प्रोवाइड करता है कि आप कंट्रोल दबा के उस चीज़ पर क्लिक कीजिए, जो modul है या कोई भी क्लास है कुछ भी, तो वहाँ पर उस आपको शिफ्ट कर देता है, वहाँ पर भेज देता है। ठीक है, आप खुद भी देख लीजिएगा, मैं बोलूँगा तो आपको ठीक से समझ में आएगा नहीं। ओके तो इस prettytable के अंदर आपने देख चुके हैं कि के, कैसे हमको, और इसे क्लोज़ कर देता हूँ। हाँ, तो आपने देख चुके हैं इस prettytable के अंदर एक prettytable नाम की क्लास है। और जैसा कि मैं आपको हर बार बोलता हूँ कि prettytable जैसे सॉरी जैसे कि क्लासेस जो होती है उनका अगर आपको यूज़ करना है, उनके अंदर के मेथड्स का आपको यूज़ करना है, तो आपको उसका एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा क्लास का। तो चलिए इसका पहले एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। तो इसका ऑब्जेक्ट बना लेते हैं table नाम से। ओके, table है इसलिए table नाम से। एंड ये जो prettytable नाम की क्लास है इसको यहाँ से कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दिया। और ये देखिए इस टाइप से हम किसी भी क्लास का बनाते हैं क्या ऑब्जेक्ट, जो इसमें इसका ऑब्जेक्ट या इंस्टेंस कह सकते हैं आप क्या है, table. अब table की मदद से ये जो table है इसकी मदद से हम क्या करने वाले, पहले एक आप क्या बोल सकते हैं, पहले हम एक फील्ड नेम देने वाले हैं इसको। फील्ड नेम मतलब अब आपको जैसे कि किसी भी table के ऊपर उसके कॉलम्स होते हैं, लाइक पहले में आईडी आएगा, दूसरे में नेम आएगा, तीसरे में उसकी एज आएगी, फिर उसका बोल सकते हैं आप मोबाइल नंबर आएगा, कुछ भी, ठीक है। तो पहले तो table equal to field name, देखिए यहाँ पर मुझे ये दे रहा है, सजेशंस दे रहा था फील्ड नेम का, तो मैंने उस पर क्लिक करके फील्ड नेम चूज़ कर लिया। ओके, देन आपको दे, आपको इक्वल टू देना है। ओके देखिएगा आपको इक्वल टू में एक लिस्ट देनी है, पहली पहली उसका देना है serial number. Okay serial number, second वाला आपको देना है नेम, आप कुछ भी दे सकते हैं, मेल दे रहा हूँ क्योंकि मुझे इस टाइप में इंटर करना है। फिर दूसरा वाला आ जाएगा एज। ओके, मैं एक तो सीरियल नंबर लेने वाला हूँ, दूसरा नेम लेने वाला हूँ, तीसरा एज लेने वाला हूँ। ओके देन table, मैं इसे थोड़ा अलग कर लेता हूँ इसको यहाँ से क्योंकि ये अलग चीज़ है। ओके सो table डॉट, अब आएगा हमारे पास ऐड रो, हम ऐड करने वाले हैं रो, ऐड कॉलम है, देखिए ऐड कॉलम्स भी है, ऐड रो भी है, हम यहाँ पर रो ऐड करने वाले हैं। ओके, हम यहाँ पर रो ऐड करने वाले।
सो रो रो एक हमारा मेथड है तो मेथड की तरह इसे इसके अंदर ब्रैकेट्स लगाएँगे, उसके अंदर हम एक लिस्ट देंगे। अब देखिए लिस्ट के अंदर हमें क्या देना है? पहला तो हमें देना है आईडी आई मतलब sorry serial number serial number ये पहला वाला है तो पहला दे दिया मैंने। कॉमा लगा के पहला नेम मैं दे देता हूँ अभी, और उसकी एज दे देता हूँ मैं ट्वेंटी ओके इस टाइप से आप दो तीन और बना लीजिए रोज़। ये वाला आ जाएगा सेकंड इसके नीचे वाला आ जाएगा थर्ड इसके नीचे वाला आ जाएगा फोर्थ और इसके नीचे वाला आ जाएगा फाइव ओके आप नाम कुछ भी दे दीजिए लाइक सोनम दे देता हूँ इसे मैं, इसे राज दे देता हूँ, इसे कोमल दे देता हूँ, इसको अ नाया अनाया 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 अमन दे देता हूँ ओके। इसकी एज दे देता हूँ मैं टेन, इसकी एज दे देता हूँ मैं फिफ्टी, इसकी एज देता हूँ फोर्टी, ओ बाप रे ये क्या हो गया, ओके सो और इसकी एज दे देता हूँ मैं थर्टी ओके। तो देखिए हमारी ये tables की रोज़ आपको पता तो होगा कि पहले तो table में एक हेडिंग आता है जिसके अंदर सीरियल नेम या फिर कुछ फील्ड का नाम, लाइक इसमें मेरा नेम है तो नेम, फिर उसकी एज, और table में कुछ भी हो सकता है, लाइक फील्ड्स नेम कुछ भी हो सकते हैं table में, ठीक है ना। उसके बाद उस हिसाब से हमने रोज़ ऐड करे, लाइक ये देखिए एक ये सीरियल नंबर में one two three four five line से, फिर नेम फील्ड के अंदर जो नेम वाली कॉलम आने वाले उसके अंदर नेम डाल दिए मैंने सारे, तीसरा वाला मैंने एज लिया है, ठीक है। अब हमें प्रिंट करना है तो हमें सिंपली प्रिंट करना है इसको। अब देखिए प्रिंट किसको करना है, प्रिंट हमें table जो हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट करा था ना क्लास का, ये हमने जो क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करा था ना, इसको प्रिंट करना है। ओके तो चलिए अब इसे प्रिंट करके देख लेते हैं। सब कुछ हमने सही लिखा है, हाँ अभी तक तो सही है, देखते हैं रन करने के बाद हमें क्या मिलता है। एरर मिलता है कि हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो जाता है। ओके तो कुछ तो प्रॉब्लम है, आ, देखता हूँ मैं, वेट थोड़ा सा वेट कर लीजिए, प्रॉब्लम क्या है चेक करते हैं। ओके ये table ही नहीं दे रहा हमें, चलिए इसे क्लियर करके एक नया टर्मिनल खोलते हैं हम, ऐसा रन कर देते हैं टर्मिनल तो अपने आप ओपन हो जाएगा। आ, ये रन नहीं हो रहा, क्या प्रॉब्लम है इससे? लाइक हमने प्रिंट सही लिखा है ना, हाँ प्रिंट तो सही लिखा है हमने, और table को प्रिंट करा है, table भी सही लिखा है हमने, लाइक यहाँ पर भी table सही लिखा है हमने, फील्ड नेम्स भी सही लिखे हैं हमने, ऐड रो भी सही लिखा है हमने।
ओके सो ये काम नहीं कर रहा, पता नहीं क्यों, बट इसे काम तो करना चाहिए। देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है इसमें। फ्रॉम table इंपोर्ट, ये prettytable से हमने एक ऑब्जेक्ट बना लिया, बिल्कुल सही। देन इस ऑब्जेक्ट की मदद से एक फील्ड नेम ऐड करे मैंने, फिर table add row. Okay so okay हमने इसे सेव नहीं करा है, सॉरी। देखिए यहाँ पर आ, मैंने इसको सेव नहीं करा, मैंने इसे डायरेक्ट रन करा है। रन करने से पहले आप इसे एक बार ना सेव कर लीजिएगा तो आपका सही से रन होगा। ओके तो ये सारी प्रॉब्लम से ध्यान नहीं देते, फिर बोलते कि क्या हो रहा है। ओके देखिए मैं जो करना चाहता था हो गया। ओके तो देखिए ये जो table क्रिएट हुआ है, ओके तो ये जो फील्ड नेम्स है, देखिए यहाँ पर मैंने फील्ड नेम्स दिए थे मैंने, सीरियल नंबर, नेम और एज, तो वो है यहाँ पर ही फील्ड ऊपर का कॉलम, ठीक है ना, मेन हेडिंग है ये, serial number, name and age. Okay then हमने इसको मैं थोड़ा नीचे ले आता हूँ। देखिए देन फिर हमने रोज़ ऐड करे थे, पहला रो है वन, अभी और ट्वेंटी, तो पहला रो है वन, अभी and twenty, second Sonam ten, second Sonam ten, third Raj fifty, third Raj fifty, then fourth वाला है कोमल और फिर फोर्टी फाइव, देखिए कोमल एंड फोर्टी फाइव, और फिफ्थ वाला है हमारा अमन एंड थर्टी। इसी तरीके से आप और भी रोज़ ऐड कर सकते हैं और इस table को और बड़ा कर सकते हैं। इवन आप इसके अंदर और भी फील्ड्स ऐड कर सकते हैं, इसे और बड़ा कर सकते हैं। आप जिसे इसे जितना एक्सपेंड करना चाहते हैं आप उसे उतना ही एक्सपेंड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है इसमें। ओके तो देखिए कैसे इसने एक table प्रिंट करके दे दिया हमने इस इसने हमारे डाटा का। तो इसका इसकी मदद से लाइक आप आप ऐसा कर सकते हैं कि जब आप अपना किसी भी टाइप का एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं, लाइक आप python में एक लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम बना रहे हो, ओके तो आप यहाँ पर सीरियल नंबर दे दीजिए, यहाँ पर बुक का नाम दे दीजिए, यहाँ पर वो बुक कब मतलब ऐड की गई है इस लाइब्रेरी में उस वो डेट दे दीजिए, यहाँ पर ऑथर का नाम दे दीजिए कि इस ऑथर ने उसे लिखा है, देन क्या वो अभी अवेलेबल है कि नहीं, वो कि वो अवेलेबल है कि नहीं वो आप दे दीजिए। ओके तो उस हिसाब से आप बिल्कुल एक डाटा को मैनेज कर पाएंगे। लाइक आप ऐसा कोई प्रोजेक्ट बनाए तो उसमें कुछ एक अच्छा लगेगा देखने में कि आपने उस डाटा को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज करा है, स्ट्रक्चर करा उस डाटा को आपने। ओके सो यही था इस modul के अंदर तो। और आप इसे और भी थोड़ा एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो इसकी डॉक्यूमेंटेशन पढ़ सकते हैं आप, आ, आपको और एक्सप्लोर करने को मिल जाएगा इस prettytable नाम के, क्योंकि आपने देख ही चुके हैं आपकी कितना बड़ा modul है, इसके अंदर कितनी सारी चीज़ें थी। तो आप खुद से एक्सप्लोर कीजिए। बेसिक जो चीज़ थी कि कैसे एक सिंपल सा आप table प्रिंट कर, कर सकते हैं वो तो मैंने आपको बता दिया। तो आप आगे की चीज़ें आप जाके देखिए python के इस मतलब जो भी डॉक्यूमेंटेशन है prettytable की उसमें। और बस गाइस आज के लिए इतना ही है, और कोई भी प्रॉब्लम हो या कोई भी क्वेश्चन हो आपके मन में तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार सब्सक्राइब कर लीजिए। क्या कर रहे हैं यार, आप वीडियोस देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर ही लीजिए। और आगे भी मैं ऐसे कमाल कमाल की मॉड्यूल्स को लाते रहूँगा जो कि बहुत ही कम लाइन में और बहुत ही ईजी सेंटेंस में आपको कमाल का आउटपुट निकाल के देगी। तो बस guys, thank you and bye.